फ्रेंड्स, बिल्कुल सही पढ़ा आपने, Samsung J one, J two, J three, J four, J five, J seven सभी मॉडल का डिस्प्ले आप चेंज कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। सिर्फ एक वीडियो देखने के बाद आप सभी मॉडल का डिस्प्ले चेंज कर पाएंगे। फ़िलहाल मेरे पास है Samsung J3, ठीक है। सबका डिस्प्ले चेंज करने का तरीका एकदम सेम होता है, सिर्फ मॉडल का फ़र्क होता है, साइज़ किसी का बड़ा होता है, किसी का छोटा होता है, बाकी डिस्प्ले चेंज करने का तरीका एकदम सेम होता है। डिस्प्ले चेंज करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बैक को ओपन करना है, बैटरी को रिमूव करना है एंड यहाँ से आपको मिलता है डिस्प्ले कनेक्टर, उसको रिमूव कर देना है, बैक साइड में होता है, और ओपनर की मदद से डिस्प्ले को रिमूव करना है। एकदम आसान तरीका से मैं आपको बताऊंगा कैसे डिस्प्ले इसका चेंज करना है। और इस वीडियो को देखने के बाद आप Samsung J one, J two, J three, J four, J five, J seven सभी मॉडल का डिस्प्ले आप बहुत ही आसानी से चेंज कर पाएंगे। मैं बार बार बोल रहा हूँ, सभी मॉडल का मॉडल का फ़र्क होता है, साइज़ किसी का बड़ा किसी का छोटा होता है, बस यही फ़र्क होता है। देखिए डिस्प्ले को ऐसे आपको नॉर्मली आपको रिमूव करना है। डिस्प्ले अगर आपका डैमेज है, ब्रोकन है, तो आप जैसे तैसे करके भी आप ब्रोकन करके भी डिस्प्ले को रिमूव कर सकते हैं। आपको एकदम प्यार से बहुत ही ईज़िली ये डिस्प्ले रिमूव हो जाता है। मेरे पास है जो ये हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल डिस्प्ले है बोल के, इसलिए इतना थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है रिमूव करने में। आप देख पा रहे हैं, ऐसे करके आपको रिमूव कर लेना है। ओके, और रिमूव करने के बाद फ्रेम का जो बॉर्डर होता है उसको अच्छे से सफाई कर लेना है, एकदम अच्छे से उसको सफाई कर लेना है, क्योंकि बॉर्डर में ही गमिंग करने के बाद न्यू डिस्प्ले को फिक्स किया जाता है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप और भी बहुत सारी बातें बताऊंगा जो न्यू टेक्नीशियन लोग जो है मिस्टेक कर देते हैं। ओपनर की मदद से अच्छे से आपको इसको एकदम सफाई कर लेना है। ये होता है ईयर स्पीकर, उसको भी सफाई कर लेना है। ईयर स्पीकर को भी अच्छे से सफाई मैं कर दे रहा हूँ, देख पा रहे हैं आप, ये ईयर स्पीकर होता है। कैमरा को भी आप अच्छे से वॉश कर लेंगे। मैं आपको वीडियो थोड़ा लॉन्ग ज़रूर होगा, मैं बट मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ताकि एक वीडियो देखने के बाद आपको लाइफ में कभी भी किसी चीज़ का प्रॉब्लम ना हो। देखिए ये मेरे पास है थिनर, जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है, जिसका प्राइस मैक्सिमम आपको जो है फिफ्टी रुपीज़ होता है, पचास रुपये में मिल जाता है। कैमरा कैमरा को भी अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है। कैमरा के ऊपर अगर कुछ डस्ट है उसको अच्छे से क्लीन कर लेना है।
आपको एक एक चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि आप डिस्प्ले जैसे फिक्स करते हैं, फिक्स करने के बाद आपका जो नीचे का जो बैक बटन होता है, होम बटन, बैक बटन जो होता है, मिनिमाइज बटन जो जो होता है, वो प्रॉपरली काम नहीं करता है। आपको लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है, मतलब थोड़ा ज़्यादा ज़ोर से पुश करना पड़ता है, प्रेस करना पड़ता है। इसके लिए आपको जो है वो भी, उसका भी सोल्यूशन मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए स्विच को जो है आपको अप करना है, back button, home button and minimise button जो होता है उसको आपको साइड साइड से हल्के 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 हाथों से आपको जो है किसी चिमटा या ओपनर की मदद से उसको अप कर देना है, उठा देना है एंड इसके नीचे एक स्टिकर लगा देना है। आप नोटिस किए होंगे जब भी आप डिस्प्ले कहीं चेंज कराते होंगे तो चेंज डिस्प्ले चेंज कराने के बाद जे सीरीज़ में आपको बैक करने के लिए थोड़ा ज़ोर से ताकत लगाना पड़ता है, जबकि हंड्रेड परसेंट जो ओरिजिनल होता है डिस्प्ले उसमें सिर्फ टच करने से ही वर्क आपका बैक काम करता है। तो उस तरीक़ा से मैं आपको कैसे बताता हूँ, जुगाड़ लगा के मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये होता है स्टिकर, स्टिकर को डबल करके इतना छोटा करके इसके नीचे रख देना है, इसके बैक बटन का नीचे रख देना है, उसके ऊपर बैक बटन रख देना है। देख पा रहे हैं आप, मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि बैक बटन को थोड़ा सा अप कर देना है। बहुत से लोग स्टिकर जो है बैक बटन का ऊपर लगाते हैं, ऊपर नहीं लगाया जाता है, आपको नीचे लगाना है क्योंकि उस पर सेंसर होता है। ओके, अब ये जो है इसको भी बैक में लगा देना है। अब कुछ स्टिकर जो है होम बटन का ऊपर भी रख देना है। ओके, इससे क्या होता है कि one time one touch back काम करेगा, सिर्फ हल्का सा टच करने से बैक काम करेगा, जैसे हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल में काम करता है वैसे। देख पा रहे हैं। अब मेरे पास ये new display, new combo folder जिसको बोलते हैं, ये फोल्डर को अब हम चेंज करेंगे। देख पा रहे हैं आप, तो ये न्यू डिस्प्ले है। इसके स्टिकर को अच्छे से क्लीन कर लेना है। न्यू डिस्प्ले फिक्स करने से पहले देखिए ये होम बटन है, होम बटन को अच्छे से क्लीन कर लेना है एंड आपको एक सेलो टेप लेना है जो कि ईज़िली अवेलेबल होता है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ और इस चीज़ को अगर आप फॉलो करके अगर आप काम करते हैं तो आपका काम में कभी भी कंप्लेन नहीं आएगा। होम बटन को अच्छे से इस पर चिपका देना है।
ओके, बहुत से लोग ये मिस्टेक कर टेप से, सेलो टेप से नहीं चिपकाते हैं, जिसके वजह से होम बटन किसी किसी डिस्प्ले में अंदर घुस जाता है। डिस्प्ले चेंज करने के बाद डिस्प्ले ऊपर रहता है, होम बटन अंदर चल घुस जाता है। इसके लिए वो सब प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करना पड़े। आप देख पा रहे हैं, एकदम प्रोफेशनल तरीका से मैं आपको बता रहा हूँ, देसी जुगाड़ से भले बता रहा हूँ, लेकिन काम आपका बहुत ही अच्छा काम करेगा डिस्प्ले। अब आपको करना है गमिंग। मैं डिस्प्ले को ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ, इसलिए मैं डायरेक्ट गमिंग कर रहा हूँ। आप पहले गमिंग करने से पहले इसमें डिस्प्ले को फिक्स करिए एंड डिस्प्ले को चेक करिए, टच मेरा प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं। डिस्प्ले अगर ओके है, मेरा डिस्प्ले ओके है, इसलिए मैं कर रहा हूँ गमिंग, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है। टच चेकिंग करने का वीडियो मैं बनाऊँगा तो और भी ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। ओके, ये होता है गम, जो कि मार्केट में ईज़िली एक सौ रुपये में मिल जाता है। गमिंग करना है, स्टिकर हम लोग कर चुके हैं, होम बटन का काम कर चुके हैं, सब काम कर चुके हैं, फ्रेम का सफाई भी कर चुके हैं। देखिए आपको नॉर्मली ऐसे गम करना है। ओके, अब आपको गमिंग करने के बाद न्यू डिस्प्ले को इसमें फ़िक्स करना है। कैसे फिक्स करना है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए न्यू डिस्प्ले है, डिस्प्ले का कनेक्टर को यहाँ से पास करना है। देखिए यहाँ पे होल है, होल है यहाँ पे, यहाँ से आपको पास करना है। देख पा रहे हैं आप, डिस्प्ले को एकदम हल्के हाथों से पुश करना है, फिक्स करना है फ्रेम में, एकदम हल्के हाथों से। ज़्यादा अगर आप फोर्स करते हैं तो डिस्प्ले डैमेज हो सकता है। अब इस कनेक्टर को बोर्ड में फिक्स कर देना है। कनेक्टर का जो गार्ड है उसको भी आप यहाँ पे लगा लेते हैं, बैटरी लगा लेते हैं। मैं आपको एकदम बेसिक तरीके से बता रहा हूँ। देख पा रहे हैं फ़ोन मेरा ऑन हो चुका है। बैक को लगा लेते हैं। आज के डेट में इस डिस्प्ले का प्राइस है एक हज़ार रुपये। फ़ोन मेरा ऑन हो रहा है, मैं आपको एक एक चीज़ दिखाऊंगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे जो स्टिकर है इसको स्क्रैच करने से यहाँ पे सैमसंग लिखा हुआ आ जाएगा।
इसको स्क्रैच करते हैं। देखिए ये सैमसंग। अब जो है आपको गार्डर करना है। गार्डर करने से पहले अगर कुछ गमिंग करते वक्त अगर कुछ एक्स्ट्रा गम होता है तो उसको पहले सफाई कर लेना है। एकदम काम एकदम फर्स्ट क्लास काम आपको करना है। देखिए फ़ोन ऑन होने के बाद थोड़ा टाइम लेता है सैमसंग का, उसके बाद टच, देखिए अब टच आपका काम करेगा प्रॉपरली। देखिए टच मेरा पूरा ओके है, आप टच चेक कर सकते हैं, टच ओके। देखिए बैक बटन भी काम करेगा, लेकिन फ़ोन अभी ऑन हुआ है बोल के थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। अब आपको नॉर्मली गार्डरिंग कर देना है, गार्डर को लेना है और ऐसे करके आपको कम से कम चार घंटा के लिए रख देना है। गार्डर भी हल्के हाथों से करना है, नहीं तो डिस्प्ले डैमेज होने का डर रहता है। अब कम से कम इसको चार घंटा के लिए रख देना है। चार घंटे के बाद आप गार्डर को खोल लेंगे और फ़ोन आपका एकदम यूजेबल हो जाएगा।